हेलो स्टूडेंट्स, आईसीएसई बोर्ड और CBSE बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए एक बड़ी अपडेट आ रही है। कहाँ से? महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र का जो, महाराष्ट्र के जो सीएम हैं उद्धव ठाकरे जी, उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया है अपने स्टेट में एग्जाम कंडक्ट करवाने से आईसीएसई बोर्ड के। The state government will tell Bombay High Court on Wednesday, Bombay High Court को आज वेडनेसडे को बताने वाली है state government that it can not permit council for the Indian School Certificate Examination board exams for students of class 10 and 12 in their pending papers due to COVID-19 situation in Maharashtra. यानी कि महाराष्ट्र सरकार ने निर्णय ले लिया है कि वो अपने स्टेट में एग्जाम नहीं होने देंगे आईसीएसई बोर्ड का। पहले ये कहा जा रहा था कि जो बच्चे एग्जाम देना चाहते हैं वो एग्जाम दे सकते हैं, जो नहीं चाहते हैं वो एग्जाम नहीं देंगे। लेकिन अब महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने क्लियरली नो कह दिया है for the ICSE board exam in their state. ठीक है, The decision was taken at a meeting of the State Disaster Management Committee. Decision कहाँ लिया गया? स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट कमेटी की मीटिंग हुई थी जून 22 को, चेयर्ड बाय चीफ मिनिस्टर। उसका चेयर किसने किया था? चीफ मिनिस्टर ने। ठीक है, अभी इसका सोर्स भी बताऊंगा मैं आपको न्यूज़ का, लेकिन आप वीडियो को लास्ट तक देखना। CBSE स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी बात है इसमें। It was decided that the state can not permit conduct of ICSE exam from July 2 given the current COVID-19 situation in the state. आपको पता है ऑलरेडी महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा केसेस हैं, तो स्टेट ने कहा है कि हम कंडक्ट नहीं करवा पाएंगे। The decision may be conveyed to the honourable Bombay High Court, said a letter by Vandana Krishna, Additional Chief Secretary, School Education Department, to the Advocate General. ठीक है, she stated that a similar decision was taken for not conducting university exams. इसके साथ साथ वो यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स भी नहीं लेने वाले हैं अपने स्टेट में। ठीक है, A bench headed by Chief Justice Dipankar Datta hearing a PIL against holding of exam on Monday sought the clear stand of the state government on allowing CISC to conduct ICSE and ISC exams. पहले क्या था कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने महाराष्ट्र गवर्नमेंट से पूछा था कि whether you will allow the exam or not. तो अब मंडे को पूछा था बॉम्बे हाई कोर्ट ने ही, तो अब महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने क्लियरली नो कह दिया है। अब दो बातें इस डिसीजन से निकल कर आती हैं। पहली बात तो ये कि जब महाराष्ट्र में आईसीएसई बोर्ड का एग्जाम नहीं होगा तो पूरे इंडिया में कैसे होगा, बाकी स्टूडेंट्स का एग्जाम कैसे कंडक्ट करवाएगा आईसीएसई बोर्ड। ठीक है, दूसरी तरफ जब महाराष्ट्र में आईसीएसई बोर्ड का एग्जाम नहीं होगा तो CBSE बोर्ड का एग्जाम महाराष्ट्र में कैसे कंडक्ट होगा, और जब CBSE बोर्ड के बच्चों का एग्जाम महाराष्ट्र में कंडक्ट नहीं होगा तो पूरे इंडिया में CBSE बोर्ड के बच्चों का एग्जाम कैसे कंडक्ट होगा। ये बहुत बड़ी बात निकल के आ रही है इस डिसीजन से। उद्धव ठाकरे ने जो ये डिसीजन लिया है एग्जाम ना करवाने का अपने स्टेट में। अब हाई कोर्ट इस पर क्या डिसीजन लेता है ये देखना है। वेडनेसडे को ये आज मतलब कि सबमिट करवाया जाएगा कोर्ट में। हाई कोर्ट अगर चाहे तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट के डिसीजन को अपोज कर सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता हाई कोर्ट ऐसा करेगा, क्योंकि ऑलरेडी महाराष्ट्र में जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है और आईसीएसई काउंसिल भी अब इस तरह का रिस्क लेना नहीं चाहेगा कि वो एग्जाम कंडक्ट करवाए महाराष्ट्र में। और बड़ी बात यह है कि महाराष्ट्र में कैंसिल करने पड़े तो ऑल इंडिया में ही कैंसिल करने पड़ेंगे, और आईसीएसई बोर्ड के एग्जाम अगर महाराष्ट्र में कैंसिल हुए तो CBSE बोर्ड को भी अपने एग्जाम कैंसिल करने पड़ेंगे। ठीक है, तो ये बात इस डिसीजन से उद्धव ठाकरे ने जो डिसीजन लिया है निकल कर आ रही है। ये बड़ी अपडेट थी, मैंने आपको बता दिया। सोर्स है टाइम्स ऑफ इंडिया की, ये न्यूज़ है, आज सुबह ही मैंने पढ़ी है टाइम्स ऑफ इंडिया में। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching Creative Economics.